राजिस्थान के रामगड अलवर उपखंड शेत्र के ग्राम मस्ताबाद बगड राजपूत बरवाड़ा लावड़ी मालपूर खेड़ी खानपूर चावड़ बास इत्यादी गाउं में बिना रोक टोक अभैद रूप से बजुरी निकाल का प्रशासन की नाक के सामने से भर कर ले जाई जा रही है प्रशासन को ग्रामीडों ने इस बारे में कई बार अवगत कराया लेकिन प्रशासन की ओर से कोई कारवाई नहीं की जा रही है ये अभैद टेक्टरों को भर कर सड़कों पर पैरों कटों को धडल्ले से भगाते हैं जिसके कारड कई बार पट्टे के बजरी माफिया बेरो का टॉक कर रहे हैं बजरी का बड़े इस्थर पर खनन इस्थानिय प्रशासन हलका पटवारी पुलिस चौकी के द्वारा कोई भी कारवाई नहीं की जा रही है जो साधनों को प्योक के जा रहा है विया बिना नम्बरी साधन है, एक भी साधनों पे नमबर नहीं है और यह दिन दुरगटना करते हैं तेज गती से ओं'... बजरी की भरकर निको भगा कर ले जाता है गाउं में से जिसे रोज दुरगटना है हो रही है इस मामले को लेकर खनीज विवाग अलवर में मैं आज खनीज विवाग के बड़े अधिकारी से मिला हूँ और उनको मैंने अवेद भजरी खनन की सिकायत दी है रामगड पिर्शासन और पुलिस चो की बगड तराया हलका पटवारी बगड राजपूत बजरी के खनन माफियाओं से मिले हुए है कई बार सिकायत करने के बावजूद भी सिकायत पर कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है और अवेद बजरी खनन जो माफियाओं है अपरती किसम के लोगे इनका द्वारा मुझे को जान से बारने की धंकिया दे जा रही है तो मेरा जिल्या कलेक्टर राष्थान सरकार से हाच जोड़कर निवेदन है कि मेरी सिकायत पर गोर फर्मा कर इन अवेद बजरी खनन माफियाओं के खिलाब सक्षक कारवाई की जाए और मुझे नियाए दिलाए जाए यही मेरी मीडिया के माध्यम से सरकार से मांग है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर